जहिन सातियों कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करता हूं सब यह अच्छे होंगे सातियों प्रतितिन की तरह जो आज की CCS Investing News है वो मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं और साथ के साथ जो आप मेरे से comment box में question पूछ रहे हैं उसके भी answer करने वाला हूं तो वीडियो को तक देखते रहेगा और यहाद आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को like और share करना मत भूलेगा तो चलिए सातियों बनाकिसी तरह के करते हैं आज की वीडियो को चुरू तो सातियों सबसे पहले जो बच्चे कल CBSC board में उत्तरीन हुए है 99.937% बच्चे उत्तरीन ह हुए हैं तो उन सभी बच्चों को सक्षम एजूकेशन परिवार की तरफ से बहुत-बहुत सुपकामना है वो अपने जीवन में जो भी लक्षे वो चाहते हैं उसको वह हांसिल करें ऐसी हम इस वर से प्रातना करते हैं दूसरा आज UP board का भी result होने वाला है UP board का result आज 3.30 म पर declare कर दिया जाएगा उसके बाद आप UP board की side पर जाकर देख सकते हैं तो उसके लिए जो बच्चे UP board वाले बच्चे हैं उनके लिए भी बहुत-बहुत सुपकामना है वो अपने लक्षे को हासिल करें और साथ के साथ साथ एक information में आपको और share कर देता हूं हर साल सक्षम education foundation जो बच्चे अच्छे नंबर से उत्त्रीन होते हैं उन बच्चों के लिए हर साल अवर्ड function और उसके साथ साथ उनको छात्रवर्ति सुल भी दिया जाता है तो इस वर्स भी आपको वो प्रोग्राम आयोजित किया जाएगा तो जैसे ही उसकी रूप रेखा होगी वो आ सब को लेकर बच्चे काफी परिशान है कि कब से admission स्टार्ट होगी कब से admission का पॉर्टल स्टार्ट होगा तो उसके लिए भी मैं आज separate वीडियो बनाने वाला हूँ उसमें आपको पूरे डिटेल में explain करूँ कि CCS उनिवर्स्टी में या कहीं और आपको admission किस तरीके से लेन जारी की थी तो उन guidelines को आप जरूर पढ़ लिजेगा exam से पहले जब आपको exam start होगा उससे पहले भी आपको guideline दिखाई देंगी तो उन guideline को आपको UFM न लग जाए यानि कि आपकी UFM न लग जाए तो आप अपना जो exam से पहले उन guidelines को एक बार जरूर पढ़ लिजेगा आसपास में यानि कि 600 मीटर के आसपास में कोई भी आपका photocopy या कुछ इस टाइब कर चीजे नहीं होगी तो थोड़ा सा इस बार हो सकता है जो आपका exam है थोड़ा सकती से हो तो UPVN entrance exam के लिए भी आपको तयार रहना है प्रिपेर रहना है उसके लिए क्या-क्या guideline है तो कि आपको exam के लिए क्या क्या चीजें लेके जानी है क्या क्या चीजें आपके पास होनी चाहिए तो साथियो almost मैंने सबसारी चीजें आपको clear कर दी है यदि अभी भी आपको कोई doubt ये question रहे गया है तो आप मेंसे comment box में पूछ सकते हैं मैं जितने जल से जल होगा उसका answer य पहली साथियो मिलते हैं आपसे लेके